प्रश्न नौ, यदि px बराबर x का घात चार माइनस तीन एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स प्लस एक हो तो शेषफल प्रमेय द्वारा शेषफल ज्ञात करें, जबकि px को निम्नलिखित से भाग दिया जाए। तो पहला में है x माइनस दो। प्रश्न नौ का पहला किससे भाग देना है? X माइनस दो से भाग देना है, ठीक है, px को, यानी x का घात चार माइनस तीन एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स प्लस एक को किससे भाग देना है? तो x माइनस दो से भाग देना है। अब हम क्या करेंगे, x माइनस दो का शून्यक ज्ञात कर लेंगे सबसे पहले। तो x माइनस दो का शून्यक ज्ञात करने के लिए x माइनस दो बराबर शून्य लिख लेंगे। तो x माइनस दो बराबर शून्य हो गया, तो x बराबर कितना हो जाएगा? देखिए x माइनस दो बराबर शून्य, तो x बराबर, तो बराबर के बायां तरफ दो माइनस में है, तो बराबर के बायां तरफ दो माइनस में है, तो दो को यानी माइनस दो को बराबर के बायां तरफ, ये बायां से दायां तरफ करेंगे तो क्या हो जाएगा? प्लस दो, यानी x बराबर क्या आ जाएगा? दो। तो x माइनस दो बराबर शून्य है, तो x बराबर क्या आ जाएगा? दो, ठीक है। तो x माइनस दो बराबर क्या है? शून्य है, तो x बराबर कितना आ गया? दो, यानी x माइनस दो का शून्य क्या है? दो है, क्योंकि x के जगह पे अगर दो रखेंगे तो दो माइनस दो क्या होगा? शून्य होगा। तो इस तरह सबसे पहले x बराबर हम निकाल लेंगे। अब px बराबर, अब px बराबर क्या दिया हुआ है? तो px बराबर दिया हुआ है x का घात चार माइनस तीन एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स प्लस एक। तो px बराबर क्या दिया हुआ है? X का घात चार माइनस तीन एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स प्लस एक, px बराबर दिया हुआ है, ठीक है। तो x बराबर कितना आया है? दो आया है। देखिए x बराबर कितना आया? दो आया है। तो लिखेंगे अतः p, अब x के जगह पे दो लिखेंगे, तो x जहां जहां पे है वहां पे क्या लिखेंगे? दो लिखेंगे। तो p दो बराबर, p दो बराबर क्या हो जाएगा? तो x का घात चार है, यानी दो का घात चार लिख लेंगे, माइनस तीन गुना x का घात दो है, यानी दो का घात दो लिख लेंगे, प्लस दो गुना दो प्लस एक लिख लेंगे, इस तरह से, यानी x जहां जहां पे है वहां पे दो लिख लेंगे, ठीक है।
तो दो का घात चार यानी दो दूना चार, चार दूना आठ, आठ दूना सोलह हो जाएगा। दो का घात चार कितना हो जाएगा, सोलह माइनस, अब दो का घात दो चार होगा, चार तिया बारह। देखिए दो का घात दो क्या हो जाएगा, चार, यानी दो का वर्ग चार और चार तिया बारह यानी माइनस बारह प्लस दो गुना दो चार प्लस एक, इस तरह लिख लेंगे। अब यहाँ पे जो प्लस में है उसको जोड़ेंगे तो सोलह चार बीस, बीस एक इक्कीस, तो इक्कीस माइनस बारह, तो इक्कीस में से बारह घटाएंगे घटाएंगे तो कितना आएगा, ग्यारह में से दो गया नौ, एक में से एक गया शून्य, यानी पी दो बराबर कितना आ गया नौ। तो इसका शेषफल आ गया है नौ। तो हम लिख देंगे अब, अतः शेषफल प्रमेय से, शेषफल प्रमेय से, अतः शेषफल प्रमेय से शेषफल बराबर, शेषफल प्रमेय से शेषफल बराबर कितना आ गया नौ, यानी शेषफल प्रमेय से शेषफल आ गया है नौ। तो इस तरह हम शेषफल प्रमेय से शेषफल ज्ञात करेंगे। दूसरा, दूसरा में है x माइनस चार, यानी पी एक्स को x माइनस चार से भाग देना है। किससे भाग देना है, तो x माइनस चार से भाग देना है। पी एक्स को x माइनस चार से भाग देना है। तो जब x माइनस चार से भाग देना है तो x माइनस चार का सबसे पहले शून्य ज्ञात कर लेंगे। तो x माइनस चार का शून्य ज्ञात करने के लिए x माइनस चार बराबर शून्य लिखेंगे। तो x माइनस चार बराबर जब शून्य लिख लिए तो x बराबर कितना आ जाएगा, तो x माइनस चार बराबर शून्य, तो x बराबर, देखिए बराबर के बायां तरफ चार माइनस में है तो माइनस चार को दायां तरफ करेंगे तो प्लस में हो जाएगा, यानी x बराबर चार, x बराबर कितना आ जाएगा चार। तो x माइनस चार का शून्यक हो गया चार, क्योंकि x के जगह पे चार रखेंगे तो चार माइनस चार क्या हो जाएगा शून्य। इस तरह से तो सबसे पहले हम x माइनस चार का शून्य ज्ञात कर लेंगे, जो कि आ चुका है चार।
अब लिखेंगे, अब पी एक्स बराबर कितना दिया हुआ है, पी एक्स बराबर दिया हुआ है एक्स का घात चार माइनस तीन एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स प्लस एक। पी एक्स बराबर कितना दिया हुआ है, एक्स का घात चार माइनस तीन एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स प्लस एक। पी एक्स बराबर ये दिया हुआ है इतना, तो एक्स बराबर कितना आ गया है चार, तो एक्स जहाँ जहाँ पे है वहाँ पे चार रखेंगे, तो लिखेंगे अतः पी चार, पी चार बराबर यानी पी एक्स है तो एक्स के जगह पे चार लिख लेंगे, यानी पी चार बराबर कितना हो जाएगा, तो एक्स का घात चार है तो चार का घात चार लिख लेंगे, यानी जहाँ पे एक्स है वहाँ पे चार रखेंगे, तो चार का घात चार माइनस तीन गुना एक्स का घात दो है तो एक्स के जगह पे चार रखेंगे, यानी चार का घात दो हो जाएगा, प्लस दो एक्स है यानी दो गुना चार लिख लेंगे प्लस एक, तो इस तरह लिख लेंगे यहाँ पे, तो कितना हो जाएगा चार का घात चार, चार चौक सोलह, सोलह चौक चौंसठ, चौंसठ चौक कितना हो जाएगा दो सौ छप्पन। देखिए चार का घात चार यानी चार को चार बार गुना करेंगे तो चार चौक सोलह, सोलह चौक चौंसठ और चौंसठ चौक दो सौ छप्पन माइनस चार का वर्ग सोलह, सोलह अड़तालीस, चार का वर्ग क्या होगा सोलह और सोलह गुना तीन, सोलह कितना हो जाएगा अड़तालीस प्लस चार गुना दो आठ प्लस एक, इस तरह लिख लेंगे। अब यहाँ पे जो जो प्लस में है उसको जोड़ लेंगे सबसे पहले, तो दो सौ छप्पन प्लस में है और आठ प्लस में है, तो दो सौ छप्पन और आठ को जोड़ लेंगे तो कितना हो जाएगा आठ छः चौदह, हाथ में रहा एक, पाँच एक छः और दो, यानी दो सौ चौंसठ आ गया। और मा तो देखिए दो सौ छप्पन और आठ को जोड़ लिया और एक भी प्लस में है तो एक भी साथ में जोड़ लेंगे और फिर माइनस अड़तालीस लिख लेंगे इस तरह से। तो दो सौ चौंसठ एक कितना हो जाएगा दो सौ पैंसठ माइनस अड़तालीस, तो पंद्रह में से आठ गया सात, ये हो गया पाँच, पाँच में से चार गया एक और ये हो गया दो, यानी दो सौ सत्रह। तो इसका शेषफल कितना आ जाएगा दो सौ सत्रह। तो इस तरह से शेषफल ज्ञात कर लेंगे। अब लिख लेंगे अतः शेषफल प्रमेय, शेषफल प्रमेय से शेषफल बराबर दो सौ सत्रह, शेषफल प्रमेय से शेषफल बराबर दो सौ सत्रह।
यानी शेषफल कितना आ गया? दो सौ सत्रह। तो इस तरह से इसको हल करेंगे। प्रश्न नौ।